नमस्कार, आदाब, मैं हूं अदिति। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए एक नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कृषि कानून वापसी को कैबिनेट की मंजूरी। दिल्ली में एयर क्वालिटी अभी भी खराब स्थिति में। बिहार में एक महीने के भीतर एक और पत्रकार पर जानलेवा हमला। दिल्ली में 25 नवंबर को श्रमिकों की हड़ताल। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 9000 से ज्यादा नए मामले। 19 नवंबर को पीएम मोदी के ऐलान के बाद आज बुधवार को सरकार ने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की संवैधानिक प्रक्रिया की शुरुआत कर दी है। आज हुई कैबिनेट बैठक में कानूनों की वापसी के प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। संसद के WinterSession में इन कानूनों को वापस लिया जाएगा। इसके अलावा कुल 26 बिल इस सत्र में पेश किए जाएंगे, जिनमें इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल और क्रिप्टो करेंसी पर बैन लगाने से जुड़ा बिल भी शामिल है। बता दें कि किसानों के एक साल से जारी आंदोलन की वजह से सरकार ने तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने का फैसला ले लिया है। किसानों का आंदोलन अभी भी अन्य मांगों के साथ जारी है, जिनमें एमएसपी पर अलग कानून बनाने की मांग शामिल है। दिल्ली में वायु प्रदूषण की स्थिति अभी भी चिंताजनक और खराब बनी हुई है। इस बीच आज पर्यावरण मंत्री Gopal Rai ने बैठक कर 29 नवंबर से स्कूल, कॉलेज और दफ्तर खोलने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि 3 दिसंबर तक ट्रकों की एंट्री पर रोक रहेगा। आपको बता दें कि दिल्ली में आज भी एक्यूआई 280 दर्ज किया गया है, जो कि खराब श्रेणी में आता है। मीडिया खबरों के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण की वजह से अस्पताल जाने वालों की संख्या पिछले महीने के मुकाबले में इस महीने 100% तक बढ़ी है। बिहार में एक महीने के भीतर एक और पत्रकार पर फिर जानलेवा हमला किया गया है। अररिया जिले के रानीगंज थाना क्षेत्र के गीतवास बाजार में रविवार देर शाम 30 वर्षीय बलराम कुमार को गोली मार दी गई। एक सप्ताह पहले ही राज्य के मधुबनी जिले के बेनीपट्टी में एक न्यूज पोर्टल से जुड़े 22 वर्षीय पत्रकार बुद्धिनाथ झा उर्फ अविनाश झा की बदमाशों ने हत्या कर उनके शव को जला दिया था। बलराम कुमार अररिया में एक न्यूज पोर्टल से जुड़े हुए हैं। हमले के बाद उनकी स्थिति गंभीर है और उनका इलाज पूर्णिया के प्राइवेट अस्पताल में चल रहा है, जहां वे जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। उधर हमले के बाद स्थानीय लोगों ने आरोपी को पकड़ लिया और उसकी पिटाई कर पुलिस के हवाले कर दिया। आरोपी का पुलिस हिरासत में अररिया जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। गुरुवार 25 नवंबर को दिल्ली में 12 मजदूर संगठनों ने हड़ताल बुलाई है। संगठनों ने कहा है कि देश की राजधानी में मजदूर वर्ग के अधिकारों को लगातार नजरअंदाज किया जा रहा है और इसलिए यह हड़ताल बुलाई गई है, जिसमें लगभग 6 लाख मजदूर शामिल होंगे।
बारह ट्रेड यूनियनों के नेताओं ने मंगलवार को एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पिछले कुछ समय से दिल्ली में स्थायी नौकरियों की जगह ठेका प्रथा और फिक्स टर्म रोजगार में वृद्धि देखी जा रही है। इसकी वजह से मजदूरों या श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से भी कम है, जबकि दूसरी तरफ जरूरत की चीजों की कीमतें बेतहाशा बढ़ती जा रही हैं। कॉन्फ्रेंस के बाद जारी एक बयान में यूनियनों ने कहा, मजदूरों कर्मचारियों की पीड़ा कठिनाइयों के संबंध में सरकार की संवेदनहीनता ने मजदूर संगठनों को हड़ताल पर जाने के लिए मजबूर कर दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 24 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 9,200 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते 24 घंटे में करीब 450 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 10,900 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में लगभग 2100 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब साढ़े तीन करोड़ हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पैंसठ हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब तीन करोड़ चालीस लाख मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर लगभग एक लाख से अधिक हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब 118 करोड़ से अधिक डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब 77 लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.newsclick.in पर जाइए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।